एक व्यक्ति की इंतजार थी, एक हस्ती की इंतजार थी, एक भारत माता के गौरान विय बेटे की इंतजार थी, प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के रूप में, एक संकलिप व्यक्ति जब निकलता है, तो असंभव कार्या भी संभव हो पाता है. एक व्यक्ति की इंतजार थी, एक हस्ती की इंतजार थी, एक भारत माता के गौरानविय बेटे की इंतजार थी, प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी के रूप में, जिन हजारों साल से लोगों के जो सपने थे, उन सपनों को पूरा करने का संकल्प लेकर, एक संकल्प व्यक्ति जब निकलता है, तो असंभवकार्य भी संभव होता है, और इस अभ्यान में, मेरे लिए स्वैम एक भावनात्मक्षन है, क्योंकि सन असी के दशक में, मेरी आज जियम्मा, राजमात्य साब, विजयराज सिंद्य जी भी, इसी अभ्यान के साथ जुड़ी हुई थी, लालकृषन अडवानी जी के साथ, मुर्ली मनोर जोशी जी के साथ, और एक भावनात्मक्षन्ड मेरे लिए स्वैम है, और एक जैसे मैंने कहा, एक व्यक्ति एक भारत माता के बेटे के इंतजार थी, जो उस संकल्प को सिधी में परिवर्टित कर पाए, और वो हस्ती प्रधान मंत्री नरिंद मोदी जी के रूप में, जिनोंने आज की पीडी नहीं, लेकिन हजारों साल पुरानी पीडियों के सपनों को साकार करने में, पून अपना योगद प्रधान केवल नहीं दिया, लेकिन शमता के आधार पर वो पून रूप से साकार करवाया है, और बाइस जन्वरी जैसे प्रधान मंत्री जी ने स्वैम कहा, इस साल में तीन दिवाली होंगी, एक दिवाली जो हमने मनाई भगवान की दिवी, दूसरी दिवाली जब तीन पांच विधान सभाओं के चुनाव के नतीजे आए, और तीसरी दिवाली बाइस जन्वरी को मनाई जाएगी, जो पार्टी कहेगी, पार्टी का सिपाई हूँ, जो पार्टी कहेगी मैं करूंगा,